नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अगर कोई पीएफ मेंबर्स अपनी जॉब छोड़ता है तो जॉब छोड़ने के बाद वो पीएफ मेंबर्स अपने PF ACCOUNT का पूरा पैसा निकाल सकता है। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे कारण बताऊंगा जिन कारणों के चलते पीएफ मेंबर्स जॉब छोड़ने के बाद भी अपने PF ACCOUNT से पूरा पैसा नहीं निकाल पाते हैं। अब क्या है वो कारण, आइए जानते हैं इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। वैसे आप मेरे सारे वीडियो को पूरा देखते हैं, लेकिन इस वीडियो को पूरा देखना जरूरी है आपके लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, अगर बात करें उन कारणों के बारे में तो पहला कारण है बिना रिजाइन दिए जॉब छोड़ना। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अगर कोई पीएफ मेंबर्स अपनी जॉब छोड़ता है तो जॉब छोड़ते समय उस पीएफ मेंबर्स को रिजाइन देना होगा अपने एम्प्लॉयर को। रिजाइन देना बहुत ही जरूरी है और रिजाइन देना एक प्रोसेस है जॉब छोड़ने का, जिस प्रोसेस को हर एक पीएफ मेंबर्स को फॉलो करना पड़ेगा। अब जॉब से रिजाइन देने के प्रोसेस के बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है। इस वीडियो के बाद आप उस वीडियो को भी जरूर देखें। उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। लेकिन अगर कोई पीएफ मेंबर्स बिना रिजाइन दिए अपनी जॉब छोड़ता है, यानी रिजाइन देने के प्रोसेस को फॉलो किए बिना अपनी जॉब छोड़ देता है, तो वो पीएफ मेंबर्स जॉब छोड़ने के बाद भी अपने PF ACCOUNT का पूरा पैसा नहीं निकाल पाता है। अब बिना रिजाइन दिए जॉब छोड़ने पर PF ACCOUNT का पूरा पैसा क्यों नहीं निकलता है, इसके बारे में मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना दिया है। उस वीडियो का लिंक भी आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। लेकिन बस आपको यहाँ पर एक बात ध्यान रखना है कि जब भी आप अपनी जॉब छोड़ें तो जॉब छोड़ते समय अपने एम्प्लॉयर को रिजाइन जरूर दें। बिना रिजाइन दिए आप अपनी जॉब ना छोड़ें। बात करते हैं दूसरे कारण के बारे में, और दूसरा कारण यह है कि अगर कोई पीएफ मेंबर्स अपनी जॉब छोड़ता है और जॉब छोड़ने के तुरंत बाद एक दूसरी कंपनी में जॉब ज्वाइन कर लेता है, तो ऐसी कंडीशन में भी पीएफ मेंबर्स ने जिस कंपनी से जॉब छोड़ी है उस कंपनी के PF ACCOUNT का पूरा पैसा नहीं निकल पाएगा, क्योंकि जॉब छोड़ने के बाद PF ACCOUNT का पूरा पैसा निकालने के लिए फुल एंड फाइनल क्लेम करना पड़ता है और फुल एंड फाइनल क्लेम होता है जॉब छोड़ने के दो महीने के बाद, और फुल एंड फाइनल क्लेम सिर्फ उसी कंपनी के PF ACCOUNT से हो सकता है जिस कंपनी में पीएफ मेंबर्स ने सबसे आखिरी बार जॉब की है। तो मान लीजिए कि कोई एक पीएफ मेंबर्स एक कंपनी में जॉब कर रहा है, तो epfo के सिस्टम के हिसाब से वो कंपनी उस पीएफ मेंबर्स की सबसे आखिरी कंपनी होगी जिस कंपनी में अभी वो जॉब कर रहा है, और उसी कंपनी के PF ACCOUNT से फुल एंड फाइनल क्लेम भी हो सकता है। लेकिन अगर वही पीएफ मेंबर्स उस कंपनी से रिजाइन देकर तुरंत दूसरी जॉब ज्वाइन कर लेता है, तो अब epfo के सिस्टम के हिसाब से उस पीएफ मेंबर्स की आखिरी कंपनी वो होगी जिस कंपनी में पीएफ मेंबर्स ने दूसरी जॉब ज्वाइन की है और उसी कंपनी के PF ACCOUNT से अब फुल एंड फाइनल क्लेम भी कर सकता है। यानी कि पीएफ मेंबर्स ने जिस कंपनी से अभी जॉब छोड़ी है उस कंपनी के PF ACCOUNT से तो फुल एंड फाइनल क्लेम ही नहीं हो सकता। तो अब आप ही सोचिए कि जिस कंपनी के PF ACCOUNT से फुल एंड फाइनल क्लेम नहीं हो पाएगा उस कंपनी के PF ACCOUNT का पूरा पैसा कैसे निकलेगा। इसलिए जब भी आप अपनी जॉब छोड़ें और जॉब छोड़ने के बाद अगर आप तुरंत दूसरी जॉब ज्वाइन कर रहे हैं तो दूसरी जॉब ज्वाइन करने से पहले इस बात का जरूर ध्यान रखें। तो ये थे वो दो कारण जिन कारणों के चलते आप जॉब छोड़ने के बाद भी अपने PF ACCOUNT का पूरा पैसा नहीं निकाल पाएंगे। बाकी आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो के जरिए बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।